नमस्कार मैं अर्चना और आप देख रहे हैं एंटी विनिश पक्ष और आज हम बात करने वाले हैं जंतर मंतर पर पहलवानों का हैश्ट्राइग मीटू को लेकर विरोध प्रदर्शन दरसल गुरुवार को लगातार दूसरे दिन करीब दो सो भारतिय पहलवान दिल्ली में जंतर मंतर पर धरने पर बैठ हैं उन्होंने कई एथलीटों का यौन उत्पीडन करने वाले महासंग प्रमुख और कई कोचों के खिलाफ कारवाही की मांग की है भारत की सबसे सफल महि पहलवानों में से एक ट्रिपल कॉमन वेल्ट गेम्स की स्वन पदक विजेता विनेश फोगाट के आरोपो के सारवजनिक होने के बाद देश के खेल मंतराले ने बुद्धवार को भारतिय कुष्टी महासंग डबलू यू एफ आई से 72 घंटों के भीतर आरोपो का हैं और अगर वे सही पाए गए तो मैं आत्मा हत्या कर लूँगा मैंने बजरंग पुनिया सहित कई पहलवानों से संपर्क करने की कोशिश की लेकिन संपर्क नहीं हो पाया फोगाट ने दिल्ली के जंतर मंतर पर एक सारवजनिक विरोत प्रदर्शन में ब्रज भूशन सि खिलाफ कई अन्ने शीर्ष पहलवानों के समर्थन में आरोप लगाए उन्होंने कहा राष्ट्र शिवरों में कोशों और WFI अध्यक्ष द्वारा महिला पहलवानों का यौन उत्पीडन किया गया है मैं राष्ट्र शिवर में कम से कम 10 से 20 लड़कियों को जानती हूँ जिनोंने आकर मुझे अपनी कहानिया सुनाई हैं वोगाट ने कहा कि कई पहलवान आगे आने से डरते थे वे अपनी पारविरी प्रश्ट भूमी के कारण डरे हुए हैं वे उनसे लड़ नहीं सकते क्य कुकि वे शक्तिशाली हैं कुछती हमारी एक मात्र आज ये विका है और वे हमें ऐसा नहीं करने दे रहे हैं हमारा एक मात्र विकल्प मरना है अब देखना ये है कि सरकार इस मामले पर क्या एक्शन लेती हैं तमाम ऐसी ही खबरों के लिए आप देखते रहें एंटी विनि